Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, देश और दुनिया के सबसे बड़ी खबरों को देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए स्मार्ट नौकरी चैनल के साथ। जी हाँ दोस्तों, हम आपके लिए लेकर आते हैं लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे आगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रेलवे विभाग की सबसे बड़ी अपडेट के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है कि, कि लॉकडाउन की वजह से काफ़ी लोग जो है अब दूसरे दूसरे राज्यों में फंसे हुए हैं और सभी लोग जो है अपने अपने घर लौटना चाहते हैं। लेकिन देशव्यापी में जो है लॉकडाउन चल रहा है और इक्कीस जो है दिनों का जो ये लॉकडाउन है वो अब चौदह अप्रैल को आपका लास्ट डेट रहेगा, यानी कि पंद्रह अप्रैल से आपका लॉकडाउन खत्म हो जाएगा और पंद्रह अप्रैल से जो है देश में सब कुछ जो है रेल, बस, हवाई जहाज सभी की यात्रा जो है शुरू हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, इसे जो है अलग अलग फेज़ में स्टार्ट किया जाएगा, यानी कि आप सभी को पता है एक झटके में पूरे देश में सब कुछ नहीं चालू होगा, तो कुछ चरणों में जो है इसे डिवाइड किया गया, यानी भागा है। तो दोस्तों, सबसे पहले चरण में जो है कुछ ट्रेनें चलाई जाएंगी, जिनमें से पंद्रह से इक्कीस, जी हाँ दोस्तों, पंद्रह तारीख से जो है आपकी ट्रेन स्टार्ट होगी और इक्कीस अप्रैल तक जो है चलेगी। तो ये सात दिन में आपको कितनी ट्रेनें चलेंगी और इनमें कितने पैसेंजर जा पाएंगे, जी हाँ दोस्तों, ये सवाल सभी के मन में उठ रहा था। तो दोस्तों, हमने इसके ऊपर जो है अपडेट लेकर आए हैं आपके लिए, इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों, जितने मजदूर भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं वो अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आपके लिए कुछ योजनाएं जो आपको काफ़ी मदद देने वाली है, क्योंकि मोदी सरकार ने आप सभी के लिए जो है नई नई स्कीम जो है रोज रोज लाते रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक और देर न करते हुए। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ ये बता दूँ कि पंद्रह से इक्कीस दिन यानी टोटल जो है आपको सात दिन का समय मिल रहा है लॉकडाउन जो फर्स्ट चरण में खुलेगा। तो ये सात दिन में कितने लोग जा सकते हैं? ऐसा तो है नहीं कि सभी लोग जो स्टेशन पे इकट्ठा हो जाए और फिर से भीड़ जमा हो जाए। जी हाँ दोस्तों, यानी जिस प्रकार आप देख सकते हैं कि इस प्रकार जो है इतनी भीड़ तो वापस जमा नहीं होने से देख सकते हैं, क्योंकि कोरोना वायरस जो है कम्युनिटी स्प्रेड में फैलने का बहुत ज़्यादा खतरा है और भारत इस समय अभी दूसरे दौर में है। अगर हम बात कर ले अभी प्रेजेंट में तो टोटल पाँच हज़ार पाँच सौ जो है कोरोना के पेशेंट अभी जो है भारत में पाए हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसमें से एक सौ उनहत्तर के आसपास जो है अभी तक मारे जा चुके हैं कोरोना वायरस की वजह से और चार सौ अड़सठ लोग जो हैं ठीक हो चुके हैं। तो दोस्तों, ये आंकड़े दिन का दिन बढ़ते जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, तो इसलिए जो है इस कम्युनिटी स्प्रेड को ना फैलने दिया जाए, इसके वजह से जो है सारी ट्रेनें एक साथ नहीं चलाई जाएंगी और सभी लोग को एक साथ जो है एक ही डब्बे में या एक ही ट्रेन में इस प्रकार जैसे आप देख सकते हैं पिक्चर में इसी प्रकार इकट्ठा हो जाएंगे तो काफ़ी जो है खतरा बढ़ जाएगा। इसलिए सरकार ने जो है फैसला किया है कि कितने जो है लोगों को ले जाएंगे एक दिन में, तो बताते हैं हम आपको इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि एक डब्बे में एक से लेकर बहत्तर सीट नंबर जो है होती है। जी हाँ दोस्तों, और इसमें होते हैं स्लीपर क्लास। तो ये स्लीपर क्लास का मैं आपको बता रहा हूँ, इसके आधे हो जाते हैं आपके एसी क्लास में थर्टी सिक्स। तो दोस्तों, ये जो आंकड़े आप देख सकते हैं, तो ये टोटल आपके कितने बोगी होते हैं, लगभग दस से बारह बोगी टोटल सभी ट्रेनों में होते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो हम बारह बोगी अगर हम मानते हैं और सभी में, जी हाँ दोस्तों, अगर सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करके जो है लोगों को बैठाया जाएगा तो यानी कि एक से लेकर बहत्तर सीटों पे बहत्तर लोग नहीं बैठेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसके आंकड़े जो आएंगे आधे आध, लगभग तीस लोगों को जो है एक डब्बे में बैठाया जाएगा। अब इसमें गुणा कर दें हम दस का, तो लगभग तीन सौ लोग जो है एक ट्रेन से जा सकेंगे।
जी हाँ दोस्तों, और इस प्रकार दोस्तों कुल मिला के आपको जो है लगभग 10 ट्रेनें चलाई जाएंगी एक दिन में एक राज्य से। जी हाँ दोस्तों, टोटल 10 ट्रेनें ही चलाई जाएंगी, क्योंकि ज़्यादा लोग को अगर चलाए जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा जो है भीड़ जमा हो सकती है प्लेटफॉर्म पे, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसलिए इस बात को देखते हुए जो है बहुत ध्यान दिया गया है कि ज़्यादा ट्रेनों को जो है एक साथ नहीं चलाया जाएगा। और इस प्रकार देख सकते हैं किस प्रकार यहाँ पे आप देख सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग को जो है मेंटेन किया गया है, यानी ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं होंगे। इसी प्रकार जो है आपको बैठने को दिया जाएगा। और प्लेटफॉर्म पे जाने से पहले आप विशेष बात का ध्यान रखिए, आपके चेहरे पे मास्क होना कंपलसरी है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने मास्क नहीं पहना है तो आपको प्लेटफॉर्म से ही भगा दिया जाएगा। दूसरी बात, आपको थोड़ा भी सर्दी खांसी को कुछ नहीं होना चाहिए, आप पूरी तरह से स्वस्थ होने चाहिए, तभी आपको जो है जाने के लिए टिकट दिया जाएगा। और आपके पास जो है रीज़न होना चाहिए, या तो आप बहुत बुरे फंसे हुए हैं या तो बहुत मजबूरी है, तभी आपको जाने दिया जाएगा। उन्हीं लोगों को पहले मौका दिया जा रहा है, क्योंकि जो मजदूर भाई बहन जो है फंस चुके हैं और जो अपने राज्य में जाना चाहते हैं या अपने गांव देश जाना चाहते हैं अपने परिवार के पास। तो दोस्तों ये अपडेट है आपकी, यानी एक दिन में आपको जो है टोटल से टोटल जो है तीन हज़ार लोग जो है जा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तीन हज़ार लोग जा सकते हैं एक दिन में। अब इसमें आपका नंबर कैसे आएगा, तो दोस्तों यहाँ पे अभी कोई ऐसी स्कीम नहीं जारी हुई है, तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन है कि पहले आओ पहले जाओ। जी हाँ दोस्तों, जो पहले बुकिंग किया उसका नंबर पहले आ जाएगा और वो चला जाएगा। बस यही एक अपडेट है आपके लिए, और कोई भी ऐसी स्कीम नहीं है कि आप ज़्यादा पैसे देंगे या फिर आपको ज़्यादा जो है प्रेफरेंस मिलेगा या कोई दलाल आपको कहे कि मैं आपका टिकट ला के देता हूँ, आपको जो है पहले जाने को मौका मिलेगा। जी नहीं दोस्तों, यहाँ पे एक, एक ही चीज़ साफ साफ मेंशन है कि अगर जो इंसान पहले बुकिंग कर रहा है उस टिकट के हिसाब से जो है उसे पहला मौका दिया जाएगा। और बहुत ध्यान से आपको जो है सावधानी के साथ जो है स्टेशन पर जाना होगा और आसपास जो है सफाई को मेंटेन करना है दोस्तों। अगली सबसे बड़ी खबर आती है मजदूर भाई बहनों के लिए। तो दोस्तों उनके सभी के लिए जिनके खाते में अभी तक दो हज़ार रुपये नहीं आए हैं। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ऐसे मजदूर भाई बहन हैं जिनके खाते में दो हज़ार रुपये नहीं आए, वो सबसे पहले बैंक जाए और अपना एक खाता खुलवाए। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास जनधन खाता नहीं है तो आप जाइए और अपना खाता खुलवाइए जनधन में, या फिर आप किसी भी सरकारी बैंक में अपना एक खाता खुलवा लीजिए और उसे जनधन में कन्वर्ट कर दीजिए। फिर आपके खाते में जो है दो हज़ार रुपये महीने आना स्टार्ट हो जाएंगे और ये तीन महीने तक चलने वाला है। लेकिन दोस्तों निर्मला सीतारमण ने अभी हाल ही में जो एक बयान में कहा कि वो जो है एक नई घोषणा लेकर आने वाले हैं, क्योंकि कोरोना वायरस जो है पूरे देश में तेजी से फैल रहा है। तो ये आंकड़े आपको देखने को मिल सकते हैं पाँच महीने में। जी हाँ दोस्तों, यानी कि लगभग आपको दस हज़ार, जी हाँ दोस्तों, टोटल दस हज़ार रुपये जो है मिलेंगे इस कोरोना टाइम के समय। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आएगी। राशन के लिए दोस्तों आप किसी भी सरकारी राशन की दुकान पे जाइए, आपको एक फॉर्म भरवाएंगे जिसमें आपका आधार कार्ड, आपका नाम लिखा होगा और उसके बाद आपको पर पर्सन यानी कि जितने इंसान आपके साथ हैं, यानी आपके अगर आपके परिवार में अगर आप हैं, खुद हैं, आपके भाई बहन है, आपकी पत्नी है, तो उन सभी के हिसाब से जो है पाँच पाँच किलो के हिसाब से चावल, गेहूँ और शक्कर और प्लस आपको दाल दी जाएगी। तो दोस्तों ये अपडेट आपको कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आप किस राज्य से हैं, कहां से हैं, ये जरूर बताइए कि आपकी ट्रेन यहाँ से कौन सी ट्रेनें चल रही हैं, कौन सी नहीं, वो सारी खबरें हम आपको देंगे कमेंट के सेक्शन में। तो आप जो भी क्वेश्चन आपका है वो वीडियो के नीचे जरूर पूछिएगा। Thank you so much for watching this video. Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, हम आपके लिए लेकर आएंगे रेलवे से जुड़ी सभी तमाम खबरें सबसे पहले स्मार्ट नौकरी पर।